देखिए, a group of dragonflies were bustling about on the giddy purple wings. Dragonflies माने होता है कीट पतंगा, ब्लस्टिंग अबाउट माने फुल ऑफ नॉइस यानी शोर मचाते हुए, और गिडी माने होता है बहुत चमकीला। तो पूरे का अर्थ हो जाएगा टिड्डों का एक झुंड तेज बैंगनी रंग वाले पंखों को इधर उधर उड़ा उड़ा रहा था। टिड्डों का एक झुंड, टिड्डों का एक झुंड तेज बैंगनी रंग वाले पंखों को, टिड्डों का एक झुंड था, उनके जो पंख थे बैंगनी रंग के थे, वह अपने पंखों को इधर उधर करता हुआ उड़ रहा था। Intersecting the flight of lone black bee or butterfly in search of sweetness from the flower, और वह जो है इंटरसेक्टिंग बाधा पहुँचा रहा था या भेद रहा था the fly flight of lone black bee, lone माने होगा होता है अकेला, फ्लाइट माने होता है उड़ान, और या ब्लैक बी माने काला मक्खी, मक्खी, आर बटरफ्लाई या तितली, इन सर्च ऑफ स्वीटनेस जो मकरंद की तलाश में आई थी फ्रॉम द फ्लावर में फूलों से, वह जो है फूलों की तलाश में निकली हुई एक काली मक्खी या तितली के फूलों से मकरंद की तलाश में निकली हुई एक काली मक्खी या तितली की उड़ान में बाधा पहुँचा रही थी। The child followed them in the air with his gaze. The child माने बच्चा, फॉलोड माने अनुसरण करना, देम माने उनका, इन द एयर माने हवा में, हवा में जो पंछी मतलब जो टिड्डे उड़ रहे थे, बच्चा जो है उनको देखते हुए आश्चर्य के साथ उनके पीछे पीछे गया। Till one of them would fold its wing, जब तक उसमें से टिल वन ऑफ देम उसमें से एक ने अपने पंख को मोड़ नहीं लिया, एंड रेस्ट आराम करने के लिए, और आराम करने के लिए बैठ गई। And he would try to catch it, और बच्चे ने उसको पकड़ने का प्रयास किया, but it would go fluttering and flapping up into the air, लेकिन वह अपने पंख को फड़फड़ाते हुए हवा में उड़ गई। अब देखो यह फ्लटरिंग माने फड़फड़ाहट होता है, पंख को फड़फड़ाना, और फ्लैपिंग माने होता है पंख लहराते हुए, फ्लैप माने लहराना होता है, फ्लैपिंग हो गया। पंख को फड़फड़ाते और लहराते हुए, फड़फड़ाते हुए लहराते हुए हवा में उड़ गई। When he had almost caught it, जब उसने लगभग पकड़ लिया है, इन his hand अपने हाथों में। वन बोल्ड ब्लैक बी एक काली मक्खी बहादुर, हैविंग इविडेड, इविडेड माने होता है दूर करना या अवॉइडेड जिसको बोलते हैं, इविडेड कैप्चर पकड़ से बचाव के लिए, हैविंग इविडेड कैप्चर पकड़ से बचाव करती हुई, साट टू Imitate him by winning, बच्चे को साथ टू, बच्चे को अपनी ओर आकर्षित करते हुए, यानी विनिंग, अ, हिज, हाँ देखिए उसके पास के, उसके कान के पास भुनभुनाते हुए, and nearly settle on his lip, और लगभग उसके कानों पर बैठ सी गई, बैठ सी गई। When his mother gave a cautionary call, तभी उसकी माँ ने सचेत भरी आवाज में बुलाया या सचेत करती हुई उसको बुलाया, कम चाइल्ड बच्चे आ जाओ, कम चाइल्ड बच्चे आ जाओ, ऑन the footpath, पगडंडी पर। He ran forward, he ran toward his parents gaily, वह प्रसन्नता के साथ अपने माता पिता के पास दौड़ा। And walked abreast on of them for a for being however soon felt left behind. And he ran towards his parent, और वह अपने माता पिता की ओर दौड़ा, गेली माने खुश होते हुए। एंड वॉक्ड एब्रेस्टेड, एब्रेस्टेड माने होता है <clears throat> दिशा में अगल बगल, of them for the being, और जो सड़क थी दिशा थी उसके अगल बगल में बीइंग हुए थे। However soon left behind, however soon left behind. फिर देख लीजिए, he ran towards his parents gaily, वह प्रसन्नता के साथ या प्रसन्न चित्त के साथ अपने माता पिता की ओर दौड़ा। And walked abreast them for a being, for a abreast to them for a while. Abreast माने होता है अगल बगल एक ही दिशा में, और कुछ देर तक जो है उनके साथ चला। बच्चा जो है उनकी तरफ दौड़ा और उनके साथ कुछ देर उनके साथ आगे चलते चला। हाउएवर सून फिर लेफ्ट बिहाइंड, और शीघ्र ही पीछे छूट गया। Attracted by the little insect, छोटे छोटे कीड़ों की ओर आकर्षित होकर। कुछ देर तो बच्चा साथ चला जब माता पिता ने दौड़ा, बुलाया, लेकिन शीघ्र ही वह जो है अट्रैक्टेड बाय the insect, कीड़ों से आकर्षित होकर के वह लेफ्ट बिहाइंड पीछे छूट गया। एंड, एंड वार्म्स, मकोड़े हैं, along the footpath that were teeming out from their hiding place, वह जो कीड़े मकोड़े थे एलोंग the footpath, footpath के बगल में थे, that वे टीमिंग जो फूल भरे हुए थे, from out from the hiding place, जो अपने छुपे हुए स्थान पर भरे हुए थे, टू एंजॉय द सनशाइन। फिर देख लीजिए, attract by the soon left behind, शीघ्र ही पीछे छूट गया। Attract by the little insect, छोटे कीड़ों, एंड वार्म और मकोड़ों से, छोटे छोटे कीड़े मकोड़ों से की ओर आकर्षित होकर के वह है पीछे छूट गया।
एलोंग the footpath जो सड़क के अगल बगल थे, that were teeming out, that were teeming जो भरे हुए थे, that were teeming out from their feeding place to enjoy the sunshine, जो सूर्य का आनंद या सूर्य के प्रकाश का आनंद लेने के लिए सड़क के चारों तरफ भरे हुए थे। कम चाइल्ड कम, बच्चे आ जाओ। His parents called them, called from the shade of a grove. Grove माने होता है कुंज। बच्चों के माता पिता जो थे उसको एक कुंज जो बगीचे की छाया में से बुलाए। When they had seated themselves on the edge of well, जब वे एक किनारे की जगह जिसको बोलते हो या एक कुएँ, when they had seated themselves on the edge of a well, well माने कुआँ होता है, सीटेड माने बैठ जाना, देमसेल्फ माने स्वयं, एज माने किनारा। जब वे एक कुएँ के किनारे पर बैठ गए थे, वे एक बाग में कुआँ था, कुएँ के किनारे पर, जिसको आप लोग जगत बोलते हो, गाँव में उसको बोलते हैं, जो पेडेस्टल चबूतरा बना होता है कुएँ के चारों तरफ, उसी पर बैठ करके वे पुनः जो है बगीचे में जो कुआँ था, छाया थी, उसी पर बैठ करके वे बच्चे को पुलह बनाते हैं। कुएँ के कगार पर बैठे हुए थे। ही रैन टुवार्ड देम, वह बच्चा अपने माता पिता की ओर दौड़ा। एंड ओल्ड बानियान ट्री, एक पुराना बरगद का पेड़, एक पुराना बरगद का पेड़, outstretched its powerful, powerful arm over the blushing jack and jasmine and neem and champak and crimson and cast its shadow across bed of the golden cassis and crimson gulmohar as an old grandmother spread her skirt over her young ones. एक पुराने बरगद ने अपनी मजबूत बाहें फूलते हुए कटहल, कटहल है जैसे जैक है, फूलते हुए कटहल और जामुन, जैस्मिन, जामुन और नीम और चंपा और श्रीस पर फैल रखी थी। जो पुराना बरगद का पेड़ था उसकी जो टहनियाँ थी, डालियाँ थी, वह कटहल, जामुन, नीम और चंपा और श्रीस पर फैल रही थी और अपनी छाया को सुनहले केसरिया व लाल गुलमोहर की क्यारियों के ऊपर इस तरह फैला रही थी। और जो उसकी जो छाया थी, जो शैडो बन रही थी उस पेड़ की, वह छाया जो है सुनहरे कैसिया और लाल गुलमोहर, कैसिया और लाल गुलमोहर की क्यारियों पर उसी तरह से पड़ रही थी। जो छाया थी बरगद के पेड़ की छाया थी, वह ध्यान दीजिएगा, सुनहले कैसिया सुनहले कैसिया और लाल गुलमोहर की क्यारियों पर वैसे ही पड़ रही थी जैसे एक दादी माँ, एक बूढ़ी दादी माँ अपने नाती को अपने कोच में या आंचल में छुपा कर रखती है। स्कर्ट दिया है ना, स्कर्ट माने आंचल, स्कर्ट माने काप होता है, यहाँ पर आंचल से मतलब है जैसे एक दादी माँ अपने आंचल में जो है अपने नाती को, छोटे बच्चे को, दामन में छोटे छोटे बच्चे को ऊपर फैलाए रहती है धूप छां से बचने के लिए। But the blushing blossom <clears throat> freely offered their adoration to the sun, लेकिन किंतु लेकिन अपनी रक्षिका की उपस्थिति के बावजूद भी उन शर्मीले फूलों ने सूर्य की ओर, सूर्य के प्रति अपने सम, अपने सम्मान सुमन अर्पित करने कर ही रहे थे या कर दिए। एडोरेशन माने होता है वही उपासना से मतलब है। फिर देख लीजिए, but the blushing blossom freely offered, offered माने होता है भेंट कर देना, देयर एडोरेशन माने उपासना to the sun in the spite of their protection chaperone, लेकिन इतनी प्रोटेक्शन, इतना कवरिंग या इतना इतना जो है प्रोटेक्शन के बाद भी जो है वे जो छोटे छोटे फूल मतलब पेड़ थे, वे सूर्य के प्रति अपना सम्मान या सूर्य के प्रति अपना अर्घ है या सूर्य के प्रति अपना सम्मान या सूर्य की उपासना कर ही दिए, कर देते थे। बाय हाफ कवरिंग देमसेल्फ, आधा ढके हुए, and the sweet perfume of their pollen mingled with the soft cool breeze, और जो एंड एंड स्वीट परफ्यूम और मीठा मकरंद of the of their pollen माने उनके पराग कण का या मकरंद का मिंगल मिल जाता था विद सॉफ्ट आराम से। और और पराग को मीठे सुगंध को इस उस कोमल शीतल वायु में मिला दिया था। ध्यान दीजिएगा, मिंगल माने मिला देना होता है। विद सॉफ्ट कूल ब्रिज, ठंडी हवा में that came and went जो आती जाती थी इन the little puff माने हाँ छोटे छोटे झोंकों के साथ, जो छोटे छोटे झोंकों के साथ हवा चलती थी, उसमें मीठी सुगंध, उसमें पराग को अपनी मीठी सुगंध को उस कोमल शीतल वायु में मिला दिया जा, दिया था। Only to be the wafted aloft by the stronger wind. Stronger wind में जो हवा तेज चलती थी, हवा शक्तिशाली थी, उसमें जो है मिल जाती थी, जिस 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 पर अधिक शक्तिशाली वायु के थपेड़े पड़ रहे थे, यानी जो थे हवा जो थी, चाहे आप पेड़ मान लीजिए, उस पर जो है तेज हवा के जो झोंके थे उसमें वह छोटे छोटे जो है मिल जाते थे। देख लीजिए यहाँ पर परफ्यूम पेलोन माने होता है पराग, मिंगल माने मिल जाता तो with soft by the half covering themselves आधा ढके हुए, and the sweet perfume of their pollen और जो मीठा मकरंद था मिंगल मिल जाता था विद सॉफ्ट माने बड़े आराम से, कूल ब्रिज ठंडी हवा में, that came जो आती थी, एंड वेंट जाती थी, लिटिल पफ माने छोटे छोटे झोंकों के साथ, छोटे छोटे झोंकों के साथ जो हवा जाती थी और आती थी उसी में जो है उनके पराग कण मिल जाते थे। Only to be wafted aloft by the stronger wind, हवा के जो तेज झोंका था उसके, उसके थपेड़े से, wafted by only to be wafted aloft by stronger wind, stronger breeze, तेज हवा के झोंकों से के थपेड़ों से। A shower of young flower, shower माने होता है दिखना, वर्षा भी कह सकते हो। Of young flower fell upon the child, a shower of young flower, छोटे छोटे जो फूल थे बच्चे के ऊपर गिरे। ऐसे इंटर the Grove, जब वह कुंज में प्रवेश किया, एंड फॉरगेटिंग his parent, और अपने माता पिता को भुला करके ही began to gather the raining petal, और अपने माता पिता को भुला करके वह गिरती हुई पंखुड़ियों को इकट्ठा करने के लिए दौड़ पड़ा इन his मैंने अपने हाथों में। But oh lo he heard the cooing of dove, उसने फाख्ता के कूकने की आवाज को सुना, and ran toward his parent, और अपने माता पिता की ओर भागा, शाउटिंग चिल्लाते हुए, the dove पेणुकी पेणुकी, रेनिंग रेनिंग पेटल्स है dropped from his forgotten hand, उसके छोटे छोटे हाथों से जो पंखुड़ियाँ थी गिर गई, गिर पड़ी। A curious look was in his parents face, उसके माता पिता के चेहरे पर एक विचित्र भाव था। टिल ए कोयल, तभी एक कोयल ने struck out a note of love, तभी एक कोयल ने मीठे तान को छेड़ दिया। And released their pent soul, और उनके जो पेंट सोल था वह थोड़ा जो है राहत महसूस कर लिया।